Hello everyone, आज की क्लास हमारी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की थर्ड क्लास है। इससे पहले अगर आपने फर्स्ट और सेकंड क्लास नहीं देखी है तो आप पहले फर्स्ट और सेकंड क्लास देखिए, उसके बाद आप इस थर्ड क्लास को देखिए ताकि आपके, आपको ये वाली क्लास समझ आए। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आ, सभी DULLB entrance के स्टूडेंट्स के लिए जो इसकी तैयारी कर रहे हैं। तो रिसेंटली इस वीक के एंड में हम लोग अपनी एक Mock Test Series लॉन्च करेंगे और यहाँ पे वो सीरीज़ आप इस मंथ के एंड से बाय करना शुरू कर सकते हैं। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, प्रीवियस हम दो सालों से फ्री मॉक और पेड कोर्स भी हम लेकर आए हैं टेस्ट सीरीज़ का। तो इस साल भी ऐसे ही आएगा, तो आप सभी तैयार रहिए और जितना हो सके इसे शेयर कीजिए। इसके रिगार्डिंग और जो भी डिटेल्स हैं मैं थोड़ी दिन में उसको शेयर करूँगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले तो हम बात करेंगे आज कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट की। तो कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट में हमें सबसे पहले ये समझना होगा, हर कहीं जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट पढ़ेंगे सेक्शन टेन के एलिमेंट्स आपको पता होने चाहिए कि सेक्शन टेन के एलिमेंट्स क्या कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसेंशियल पॉइंट है कॉन्ट्रैक्ट का, किसी भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए कॉन्ट्रैक्ट में जो पार्टीज़ हैं, कॉन्ट्रैक्ट की जो कैपेसिटीज़ हैं वो फुलफिल होना ज़रूरी है। जैसे कि हम देखते हैं कि इसमें कुछ पर्सन्स जो हैं वो कॉम्पिटेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे माइनर की। तो माइनर जो पर्सन होता है यहाँ पे उससे रिलेटेड एक केस है मोहरी बीवी वर्सेस धर्मोदास घोष, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि आ, केस के फैक्ट जानने ज़रूरी नहीं है, बस इस केस में ये हेल्ड होता है माइनर का जो एग्रीमेंट है वो एब्सोल्युटली वॉइड होगा। माइनर का एग्रीमेंट एब्सोल्युटली पूरी तरह से वॉइड होगा। इसके साथ आप ये भी लिख सकते हैं ये 1903 का केस है, यानी कि इंडिपेंडेंस से पहले का। तो यहाँ पे जो डिसीज़न आया था वो प्रीवी काउंसिल के थ्रू आया था। तो माइनर के जो एग्रीमेंट्स होते हैं उनका इफ़ेक्ट क्या होता है? सबसे पहले तो माइनर का जो एग्रीमेंट होता है वो वॉइड एब इनिशियो होता है, यानी कि फर्स्ट स्टेज से ही ये वॉइड होता है। इसके बाद यहाँ पे माइनर के एग्रीमेंट में अगर हम देखें, आ, ये थ्री यहाँ पे ये है कि ये पर्सन जो है वो कॉम्पिटेंट नहीं होते। और माइनर से रिलेटेड यहाँ पे केस है मोरी बीबी वर्सेस धर्मोदास का केस। तो अब इसमें सबसे पहले क्या होता है, आप इन्हीं के पॉइंट्स में लिखते जाइए। जैसे मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आप अपने नोट्स लेके बैठे होंगे तभी आप ये क्लास ले रहे हैं। तो जैसे कि फर्स्ट तो आपका हो गया वॉइड एब इनिशियो। नेक्स्ट आपकी क्या चीज़ है कि स्टॉपल जो है माइनर के अगेंस्ट नहीं लगेगा। स्टॉपल में क्या होता है कि कोई पर्सन जो है वो आ, किसी चीज़ के लिए मान लीजिए वो एथोराइज नहीं है बट खुद को वो प्रिटेंड करता है कि हाँ मैं अथोराइज्ड हूँ और बाद में उसके पास वो अथॉरिटी आ जाती है। तो जैसे कि यहाँ पे माइनर के अगेंस्ट वो स्टॉपल नहीं लगेगा। इसके बाद जैसे कि इस कंफर्मेशन जो होती है, कंफर्मेशन यानी कि माइनर के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट की कोई लाइबिलिटी नहीं होगी, जिस जैसे कि टॉर्ट वगैरह में जो लाइबिलिटी नहीं होती है उस तरह से यहाँ पे कोई लाइबिलिटी नहीं होगी। तो माइनर अगर हम देखें तो as a partner as a agent यहाँ पे नहीं हो सकता है और माइनर से प्रॉपर्टी और रेस्टोरेशन जो है वो वापस ली जा सकती है। यानी कि माइनर अगर खुद को फेक तरह से रिप्रेजेंट करता है और उसके बाद उस फेक रिप्रेजेंटेशन से वो कोई प्रॉपर्टी अपने अंडर में ले लेता है या तो कुछ मनी अपने अंडर में ले लेता है तो उससे वो रेस्टोर रिस्टोर किया जा सकता है। तो ये माइनर के जो कॉन्ट्रैक्ट है ये उसके बारे में है। अब इसके साथ यहाँ पे माइनर से रिलेटेड हमें एक चीज़ और देखनी है, माइनर पे डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टोरेशन भी लगता है। तो इसका क्या मतलब होता है कि मनी और प्रॉपर्टी पे डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन मनी और प्रॉपर्टी पे लगता है, जैसे जो अभी मैंने आपको समझाया उसे डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन बोलते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन इससे रिलेटेड खानगुल केस है जो कि मोहरी बीबी के अगेंस्ट है। मोहरी बीबी केस की जजमेंट को खानगुल केस की जजमेंट ने ओवर रूल किया था और इसमें माइनर को लाइबल ठहराया था कि अगर मनी और यहाँ पे आ, मनी और प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई आ, केस है तो ऐसे केसेस में जो पर्सन है माइनर है वो उसको रीपे करने के लिए लाइबल होगा। अब माइनर के साथ यहाँ पे अनसाउंड माइंड पर्सन है। अनसाउंड माइंड पर्सन के रिगार्डिंग सबसे पहले हमें यहाँ पे समझना होगा कि सेक्शन 11 और 12 में आ, इसके रिगार्डिंग बातें कही गई हैं। तो सेक्शन जो 12 है अगर हम देखें तो साउंड माइंड की बात करता है। साउंड माइंड यहाँ पे क्या है कि उसमें क्या होनी चाहिए, कुछ कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए। साउंड माइंड पर्सन अगर मैं आपको कहूँ तो हम उनका मीनिंग समझते हैं, बट अगर उसकी डेफिनेशन की बात करें तो कैपेबिलिटी होनी चाहिए आ, समझने की, यानी कि रेशनैलिटी होनी चाहिए, जजमेंट को समझने की, लॉजिकल होना चाहिए वो पर्सन। और इसके साथ अगर यहाँ पे अनसाउंड माइंड में तीन चीज़ें हैं, सबसे पहले हम इसको बेसिक समझते हैं फिर तीनों को डेप्थ में देखेंगे कि उसके पास ये एबिलिटी होनी चाहिए कि वो साउंड माइंड हो। अब साउंड माइंड यहाँ पे वर्ड जो है वो ओकेजनली भी हो सकता है और यहाँ पे जो है परमानेंट भी हो सकता है। तो इसके साथ यहाँ पे अनसाउंड माइंड में तीन चीज़ें हैं, पहला इडियट, दूसरा ल्यूनेटिक, तीसरा ड्रंकन पर्सन। तो यहाँ पे जो इडियट पर्सन है वो पूरी तरह से अनसाउंड माइंड हो सकता है या परमानेंट अनसाउंड माइंड हो सकता है। अगर कोई पर्सन इडियट है तो यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो एब्सोल्युटली वॉइड होगा, पूरी तरह से वॉइड होगा। और इसके साथ यहाँ पे नेक्स्ट जो है ल्यूनेटिक पर्सन, ल्यूनेटिक में भी टेम्परेरी होता है, पीरियोडिकली यहाँ पे वो होता है ल्यूनेटिक होता है, जिसे हम इंटरवल में इंटरवल ल्यूनेटिक भी कहते हैं। तो यहाँ पे अगर अनसाउंड माइंड वो पर्सन है at the time of making contract, अगर अनसाउंड माइंड है तो वॉइड होगा, अदरवाइज यहाँ पे lunatic person at the time of making any contract is sound mind, तो यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो वैलिड होगा। तो ड्रंकन पर्सन की अगर हम बात करें तो ड्रंकन पर्सन के कॉन्ट्रैक्ट जनरली वॉइड ही होते हैं। इसमें वैसे ये कॉन्सेप्ट देखा जाता है कि अगर वो कॉन्ट्रैक्ट को नेचर को समझने में इनकैपेबल है तो डेफिनेटली वो वॉइड होगा। तो यहाँ पे लेवल ऑफ ड्रंकन मतलब किस लेवल की उसने ड्रिंक की है ये इस पर मैटर करता है। तो इसके साथ यहाँ पे ये कैपेसिटी में हमें एक चीज़ और देखनी है पर्सन में कि person disqualified by law, person disqualified by law जैसे कि एलियन एनिमी है, अगर आप हमारी किसी दुश्मन कंपनी से आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हो, जिस कंट्री के साथ वॉर चल रहा है वहाँ से अगर आप कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो वो ड्यूरिंग वॉर वो क्या हो जाएगा, वो कॉन्ट्रैक्ट आपके वॉइड हो जाएंगे। जैसे कि अभी आपने देखा होगा कि जो यूक्रेन और रशिया की जो भी वॉर चल रही है, तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में कोई अच्छा कॉन्ट्रैक्ट नहीं आप कर सकते, दोनों कंट्रीज़ आपस में, दोनों कंट्रीज़ के लोग नहीं कर सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे नेक्स्ट जो चीज़ है कि फॉरेन और सॉवरेन जो डिप्लोमेटिक स्टाफ्स होते हैं, ये बिना गवर्नमेंट के अप्रूवल के गवर्नमेंट के अप्रूवल के बिना कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। अगर कोई इंसॉल्वेंट पर्सन है तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, कोई कन्विक्ट पर्सन हो गया, तो इस तरह से यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्ट जो है वो प्रोहिबिट किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे माइनर एग्रीमेंट में आप एक चीज़ और देख लीजिए, माइनर की जो एज है जनरली वो 18 होती है, बट अगर कोई प्रॉपर्टी रिलेटेड चीज़ें हैं जहाँ पे गार्जियन अपॉइंट किया जाता है तो यहाँ पे 21 इयर्स होती है। इंडियन मेजोरिटी एक्ट में इसकी एज को आ, दिया गया है 18 इयर्स। तो इसके साथ ही यहाँ पे अब हम नेक्स्ट चीज़ देखेंगे कि फ्री कंसेंट। फ्री कंसेंट क्या होता है? तो फ्री कंसेंट में यहाँ पे सबसे पहले सेक्शन 14 जो है वो फ्री कंसेंट की बात करता है, और फ्री कंसेंट में यहाँ पे सेक्शन 10 के जो एलिमेंट्स हैं अगेन आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो फ्री कंसेंट में पांच चीज़ें हैं, coercion, undue influence, fraud, misrepresentation और मिस्टेक, ये पांच चीज़ें जो हैं इसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा क्या है कि कोअर्जन है, इसका मतलब क्या होता है कि कमिट करना या थ्रेट थ्रेट करना, कमिट करना या थ्रेट करना, और किस चीज़ के लिए, वो उस एक्ट के लिए जो IPC में फॉरबिडन हो, जिससे IPC मना करता हो, यानी कि अनलॉफुल आप कोई डिटेन कर रहे हो, तो ये होता है। इसमें क्या होता है कि फोर्सफुली आप कंपेल करते हो किसी पर्सन को कि वो कॉन्ट्रैक्ट में आ जाए, या तो आप फोर्सफुली से कंपेल करते हो या आप फोर्स यूज़ करते हो उसकी कंसेंट लेने के लिए, ठीक है। तो ये जो एग्रीमेंट समटाइम्स क्या होते हैं, ये तो जनरली उस पार्टी के ओपिनियन पे वॉइड होते हैं, बट अगर यहाँ पे वो पार्टी जो एग्रीव्ड पार्टी है, यानी जिसकी कंसेंट इस तरह से ली गई है, अगर वो ये कह दे कि नहीं मैंने जो कंसेंट अपनी मर्ज़ी से दी थी, तो ये वॉइडेबल उस पर्सन के बिहाफ पर भी हो जाते हैं, तो ये वैसे जनरली वॉइड होते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि इसमें कोई भी एक्ट जो है वो कौन सा होना चाहिए, फॉरबिडन बाय लॉ होना चाहिए, और अनलॉफुल डिटेनिंग होनी चाहिए, थ्रेट होना चाहिए। तो ये इसके बाद अनड्यू इन्फ्लुएंस में क्या होता है कि इसमें अपना जो एक पर्सन होता है अपने सुपीरियर पावर का अनफेयर यूज़ करता है, और अपनी सुपीरियर पावर का अनफेयर यूज़ वो क्या किस लिए करता है, सामने वाले पर्सन जो कि वीक पर्सन है उस पर्सन की कंसेंट के लेने के लिए यहाँ पे वो क्या करता है, अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और डोमिनेट करता है अदर पार्टी की विल को, और उसके बाद यहाँ पे उसको क्या करता है, एक गलत तरह से इमोशनली मेंटल प्रेशराइज करता है अनड्यू इन्फ्लुएंस में।
और इसमें यहाँ पे वो पूरी तरह से ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल होते हैं। अगर यहाँ पे जिस पर्सन को अनड्यू इन्फ्लुएंस किया गया है, अगर वो ये कह दे, उसके ओपिनियन पे डिपेंड करता है, तो वैसे जनरली ये वॉइड होते हैं। बट यहाँ पे अगर जिस पर्सन के साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है, अगर वो ये कहता है कि यहाँ पे मेरे साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं हुआ है, तो यहाँ पे उसके ओपिनियन पे ये वॉइडेबल भी हो जाता है। और इसके साथ यहाँ पे ये सेक्शन 16 में गिवन है अनड्यू इन्फ्लुएंस। अब उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें इसके साथ यहाँ पे प्रिज्यूम्ड भी की जाती हैं, तो कि जैसे कि यहाँ पे कुछ फिडुशरी रिलेशनशिप है जिनके बीच में डोमिनेशन जैसे कुछ चीज़ें से नहीं होती हैं, जैसे कि जिसमें हम ट्रस्ट करके कुछ चीज़ बताते हैं, तो फिडुशरी रिलेशनशिप में जैसे एडवोकेट क्लाइंट है, तो इसमें कुछ ऐसे प्रिज्यूम किया जाता है कि आप एकदम सच बताएं, डॉक्टर पेशेंट जैसे चीज़ें हैं, तो यहाँ पे ये कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जिन पे ये प्रिज्यूम्पशन होती है डोमिनेशन की, डोमिनेशन ऑफ विल की। और इसके साथ यहाँ पे कुछ अनकॉन्शियसनेबल चीज़ें जो होती हैं, अनकॉन्शियसनेबल यानी कि अगर कोई पर्सन अनकॉन्शियस है तो उसके साथ यहाँ पे इस तरह से अनड्यू इन्फ्लुएंस भी इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं। अब इसके साथ दोनों के बीच में थोड़ा सा डिफरेंस हम देख लेते हैं कोअर्शन और अनड्यू इन्फ्लुएंस के साथ। तो दोनों ही केसेस में यहाँ पे जो होता है कि कंसेंट नहीं, अपनी मर्ज़ी से कंसेंट नहीं दी जाती। और यहाँ पे जो रिलेशनशिप है, अगर मैं अनड्यू इन्फ्लुएंस में रिलेशनशिप की बात करूँ तो यहाँ पे मैटर करती है, दोनों पर्सन के बीच में रिलेशनशिप होनी चाहिए। लेकिन वही कोअर्शन में हम बात करें तो यहाँ पे रिलेशनशिप है या नहीं है ये मैटर नहीं करता। और जो फोर्स की अगर हम बात करें, कोअर्शन में फिजिकल फोर्स भी हो सकती है, वर्बली फोर्स भी हो सकती है। लेकिन अगर हम अनड्यू इन्फ्लुएंस में बात करें तो यहाँ पे जनरली मोरल जो फोर्स है, मोरल नेचर की फोर्स यहाँ पे इस्तेमाल की जा सकती है। और यहाँ पे जो कोअर्शन है ये कोई भी पर्सन इनिशिएट कर सकता है, किसी कोई भी पर्सन यहाँ पे आ, इसको यूज़ कर सकता है। बट अनड्यू इन्फ्लुएंस में क्या होता है कि जो सुपीरियर पर्सन है, जो सुपीरियर पोजीशन में है, वही पर्सन डोमिन डोमिनेट कर सकता है, वही पर्सन वीकर जो पार्टी है उसको क्या करेगा, वीकर पार्टी को यहाँ पे दबा सकता है। इसके अलावा यहाँ पे फ्रॉड की अगर हम बात करें तो फ्रॉड यहाँ पे क्या होता है, ये विलफुल रिप्रेजेंटेशन होती है। फ्रॉड में आप ध्यान रखिएगा ये विलफुल होती है, विलफुल रिप्रेजेंटेशन होती है कुछ डिसीव करने के लिए, कुछ इसमें कंसीलमेंट होती है, उसकी इंटेंशन होती है कि मैं रॉन्गफुल तरह से कुछ डिसीज, कुछ डिसीव करूँ और अदर पार्टी से कुछ डिसीज डिसीव करूँ और उसको उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट में आऊँ और उसको गलत तरह से इंड्यूस भी करूँ। यहाँ पे डिसीज डिसीव वर्ड अलग है, इंड्यूस वर्ड अलग है, तो यहाँ पे इस तरह से इन्फ्लुएंस करना। तो यहाँ पे अब एक चीज़ और आप यहाँ पे ज़रूर अपने नोट्स में लिखिए कि mere silence not amount to fraud. अगर कोई पर्सन साइलेंट है तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो फ्रॉड कर रहा है, ठीक है।
तो ये आपकी अगर उसकी एक्सप्लेन करने की ड्यूटी ना हो तो ठीक है, तो अगर उसकी एक्सप्लेन करने की ड्यूटी नहीं है तो और अगर सामने वाला पर्सन वो चुप है तो आप उसमें लाइबल उसको नहीं ठहरा सकते। इसके लिए एक एग्जांपल है, वो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन में भी आता है। आप एक ब्लैक हॉर्स खरीदने गए और आपको वो ब्लैक हॉर्स एक बहुत ज़्यादा पसंद आया, आपने शॉपकीपर से पूछा ये ब्लैक हॉर्स कितने का है, शॉपकीपर ने बता दिया इतने का है। आपने बोला ठीक है आई विल बाय दिस. आप उसे बाय करने के लिए आपने पेमेंट दे दी। आपने शॉपकीपर से पूछा कि क्या ये जो हॉर्स है इसको पूरी तरह से सुनाई देता है, क्या ये पूरी तरह से ठीक है? तो ऐसे केस में अगर शॉपकीपर पूरी तरह से साइलेंट है, ना वो हाँ में जवाब दे रहा है ना वो ना में जवाब दे रहा है, कुछ नहीं कह रहा, कुछ नहीं कह रहा, तो यहाँ पे उसके साइलेंस जो है वो क्या है, वो फ्रॉड नहीं होगी, ठीक है। मान लो जो पर्सन लेने गया है उसने शॉपकीपर से पूछा ही नहीं कि ये हॉर्स सही है या नहीं है, सिर्फ हॉर्स खरीद के ले आया, तो ऐसे केसेस में भी जो शॉपकीपर है वो किसी भी तरह से लाइबल नहीं होगा। तो अब यहाँ पे बिल्कुल भी लाइबल क्यों नहीं होगा, इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। जब तक अगर, अगर उसकी लीगल ड्यूटी खुद से बताने की नहीं है तब तक वो लाइबल नहीं होगा। और यहाँ पे जो है अगर उसने आधा सच बताया और आधा सच नहीं बताया तो वो भी, वो भी, वो भी क्या होगा, फ्रॉड की तरह यहाँ पे उसे भी गिना जाएगा। तो यहाँ पे फ्रॉड के उसमें आप क्या कर सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकते हो या कंपनसेशन की डिमांड भी कर सकते हो अगर आपके साथ फ्रॉड हुआ है तो। इसके बाद मिसरिप्रेजेंटेशन में क्या है कि आप गलती से, यहाँ पे ये इंटेंशनली नहीं होता, इनोसेंटली आप मिस स्टेटमेंट कुछ ऐसे दे देते हो एक्ट के लिए और आपकी कोई इंटेंशन नहीं होती कुछ डिसीज, कुछ डिसीव करने की, ठीक है, कुछ गलत तरह से अपनाने की आपकी कोई इंटेंशन नहीं होती। मिस रिप्रेजेंटेशन में ये होता है। तो मिस रिप्रेजेंटेशन में भी यही होता है कि आप कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकते हो। मिस रिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड में मैं आपको कुछ डिफरेंसेस बताना चाहूँगी। जैसे कि कंसेंट होती है, कंसेंट में क्या होता है, अगर फ्रॉड है, ठीक है, तो फ्रॉड में कंसेंट फ्री नहीं होती है और यहाँ पे कंसेंट फ्री फ्रॉड नहीं होती, मिसरिप्रेजेंटेशन में भी ऐसा ही होता है। बट यहाँ पे अगर हम देखें रॉन्ग के बारे में, फ्रॉड में जो रॉन्ग किया जाता है वो विलफुली किया जाता है, और जबकि मिसरिप्रेजेंटेशन में जो फ्रॉड किया जाता है वो इनोसेंटली किया जाता है, वो गलती से हो जाता है। और रॉन्ग फ्रॉड में क्या होता है कि डैमेजेस और जो डिसीव करता है पर्सन वो इंटेंशनली करता है, और मिस रिप्रेजेंटेशन में ज़रूरी नहीं है कि वो कुछ डिसीव करे, ये सामने वाले पर्सन को कुछ इंटेंशनली डैमेज पहुंचाए। तो इन दोनों में ये अंतर होता है। उसके बाद मिस्टेक की अगर हम बात करते हैं तो मिस्टेक यहाँ पे दो टाइप की होती है, मिस्टेक ऑफ फैक्ट और मिस्टेक ऑफ लॉ। पहले हम यहाँ पे मिस्टेक ऑफ फैक्ट के बारे में बात करेंगे। मिस्टेक ऑफ फैक्ट यहाँ पे दो तरह से होता है, बाइलेटरल और यूनिलेटरल।
तो बायलेटरल और यूनिलेटरल जो होते हैं, बायलेटरल है यानी दोनों तरफ की गलती से अगर कुछ हुई है, दोनों की मिस्टेक हुई है, तो डेफिनेटली वो क्या होगा, वो वॉइड होगा। और यूनिलेटरल है यानी एक तरफ की गलती है तो दूसरी तरफ के पर्सन के पास ये अधिकार होगा, राइट होगा कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट को या तो वॉइड करे या तो वैलिड करे, ठीक है। तो यूनिलेटरल एक तरह से वॉइडेबल होते हैं, तो एक पार्टी इसमें जो है वो क्या कर सकती है, यहाँ पे वो इसको वैलिड भी ठहरा सकती है और वॉइड भी ठहरा सकती है। तो ये पूरी तरह से सामने वाली पार्टी पे डिपेंड करता है। पहले वाला वॉइड होगा, दूसरे वाला इसको एक तरह से नॉट वॉइडेबल भी बोलते हैं यूनिलेटरल को, क्योंकि इसका एक कंक्लूजन निकल के आता है, या तो वॉइड हो जाएगा या तो वैलिड हो जाएगा। तो इसके साथ यहाँ पे अब हम यहाँ पे चीज़ें देखेंगे, कुछ ऐसी चीज़ें मिस्टेक ऑफ लॉ के रिगार्डिंग। तो मिस्टेक ऑफ लॉ में अगर हम बात करते हैं तो अगर कोई इंडियन लॉ है, ठीक है, इंडियन लॉ है तो यहाँ पे वो वॉइडेबल नहीं होगा, ठीक है, इंडियन लॉ है तो वो अवॉइडेबल नहीं होगा। बट अगर कोई फॉरेन लॉ है तो ऐसे केसेस में आप उसे मिस्टेक ऑफ फैक्ट में कन्वर्ट कर दोगे। अगर आप इंडिया में ऐसे कुछ काम कर रहे हो जो बाहर यहाँ पे क्या है कि फॉरेन में लॉ है, तो यहाँ पे आपको मिस्टेक ऑफ लॉ की बजाय मिस्टेक ऑफ फैक्ट में आपको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। अब इसके साथ यहाँ पे हम बात करेंगे वॉइड एग्रीमेंट की। वॉइड एग्रीमेंट में, वॉइड एग्रीमेंट से पहले यहाँ पे ऑफर और एक्सेप्टेंस को हम एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले ऑफर दिया जाता है, फिर एक्सेप्टेंस होती है, फिर कंसिडरेशन होता है, उसके बाद यहाँ पे एग्रीमेंट बनता है। एग्रीमेंट को प्रॉमिस भी कहा जाता है। यहाँ तक एग्रीमेंट के स्टेप हो गए। उसके बाद लॉ इन्फोर्सिबिलिटी है, अगर लीगल इन्फोर्सिबिलिटी अराइज हो रही है तो कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा, ठीक है। और इसके साथ यहाँ पे हमने वॉइड एग्रीमेंट, अगर मैं वॉइड एग्रीमेंट की बात करूँ, यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, मैं कॉन्ट्रैक्ट नहीं कह रही हूँ, एग्रीमेंट कह रही हूँ। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वॉइड नहीं होता है, क्योंकि अगर वो वॉइड होगा तो वो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ही नहीं। जैसे कि आपने देखा माइनर एग्रीमेंट, तो माइनर का, माइनर से रिलेटेड कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है तो वो वॉइड अब इनिशियो होता है, वो वॉइड एग्रीमेंट होता है, वो कॉन्ट्रैक्ट कंसीडर ही नहीं किया जाता, ठीक है। अब इसके साथ जैसे सेक्शन टेन में कुछ कंडीशंस दी गई हैं, अगर आप सेक्शन टेन की कंडीशंस को देखेंगे तो वहाँ पे क्लियरली इस बात को कहा गया है कि माइनर को एक कॉम्पिटेंट पार्टी माना ही नहीं गया है और उसको ये बोला गया है कि आप कोई भी लीगल रिलेशनशिप क्रिएट नहीं कर सकते। अगर जो कंडीशंस यहाँ पे as per section ten given है, जब वो सारी कंडीशन फुलफिल होती हैं, ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट बनता है। बट अगर सेक्शन टेन की कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो सेक्शन टेन की कंडीशंस फुलफिल ना होने पर वो कॉन्ट्रैक्ट बनता है आपका वॉइड एग्रीमेंट। ये चीज़ इतनी डेफिनेशन है इसकी कि इफ़ कंडीशंस जो है सेक्शन टेन की फुलफिल नहीं हो रही, देन uh, वो क्या कन्वर्ट हो जाएगा, वो वॉइड एग्रीमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा, वॉइड एग्रीमेंट में। अब इसके साथ यहाँ पे हम कुछ वॉइड एग्रीमेंट के टाइप्स देखेंगे। सबसे पहले जो पर्सन है जो कॉम्पिटेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने के, वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट करने के यहाँ पे एलिजिबल नहीं है but still doing any contract, तो वो यहाँ पे क्या कंसिडर किया जाएगा, वो आपका वॉइड एग्रीमेंट होगा। जैसे कि ल्यूनेटिक पर्सन हो गया, अनसाउंड माइंड हो गया, ड्रंकन पर्सन हो गया, डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ हो गया। इसके साथ ही यहाँ पे बायलैटरल मिस्टेक, बायलैटरल मिस्टेक जो है यहाँ पे सेक्शन ट्वेंटी में गिवन है। सेक्शंस खैर आपको लर्न नहीं करने हैं। तो बायलैटरल मिस्टेक्स क्या होती हैं, अगर दोनों तरफ से मिस्टेक है किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते हुए तो वो अपने आप में वॉइड बन जाएगा। थर्ड में क्या है कि unlawful consideration and object. Unlawful consideration and object यानी कि कोई कंसिडरेशन है वो थ्रेट में दी गई है, ठीक है, यानी जो ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लो मर्डर करने के लिए आपको किसी ने एक लाख रुपए दिए कि आप जाके किसी का मर्डर कर दो, तो ये अनलॉफुल ऑब्जेक्ट है। और इसके साथ ही एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन, एग्रीमेंट जो है कोई भी एग्रीमेंट यहाँ पे अगर विदाउट कंसिडरेशन है तो वो वॉइड होगा। लेकिन इसके साथ कुछ एक्सेप्शंस भी हैं जिनको हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि एक्सेप्शन क्या है कंसिडरेशन की, जैसे कि गिफ्ट हो गया, गिफ्ट के साथ आप ऐसे आ, क्या कर रहे हो, गिफ्ट में किसी को कोई प्रॉपर्टी दे रहे हो, तो ऐसी चीज़ें जो हैं लव एंड अफेक्शन में आप कुछ दे रहे हो, तो वो चीज़ें आपकी क्या हैं विदाउट कंसिडरेशन वैलिड होती हैं। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ एग्रीमेंट्स ऐसे होते हैं जो कुछ चीज़ों को रेस्ट्रेन करते हैं, ठीक है। तो जैसे मैरिज को रेस्ट्रेन करना, अगर मैरिज को रेस्ट्रेन किया जाता है कि अगर आप पूरी ज़िंदगी भर शादी नहीं करोगे तो मैं आपको एक करोड़ रुपए दूंगा, तो इस तरह के जो एग्रीमेंट्स होते हैं, इस तरह के जो ये कॉन्ट्रैक्ट बन ही नहीं सकते क्योंकि वॉइड होते हैं। और ये कुछ इसमें भी कुछ चीज़ें हैं कि जैसे रेस्ट्रेन है, अगर माइनर के केस में है तो वैलिड होगा कि जैसे अब जो है कोई लड़का है, इसको इसके साथ हमने कॉन्ट्रैक्ट किया कि जब तक तुम इक्कीस साल के नहीं हो जाते तुम शादी नहीं करोगे, ठीक है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। या मैं जैसे मैंने हर बार बोला है कि मोस्टली लॉ में जो है हर चीज़ की एक्सेप्शन होती है, तो यहाँ पर भी जो चीज़ें मेंशन हैं उन सभी की आपको एक्सेप्शन मिलेगी। और इसीलिए यहाँ पे जो मैरिज है, मैरिज अगर पूरी तरह से एब्सोल्यूट, इसमें भी आप एक वर्ड देखेंगे कि मैरिज के रिगार्डिंग अगर आप पूरी तरह से कर रहे हो, प्रिवेंट कर रहे हो उस पर्सन को शादी के से, ठीक है, शादी करने के लिए, तो वॉइड होगा। अगर आप पार्शियली भी कर रहे हो तो भी ये काफ़ी हद तक वॉइड होगा। अगर आप किसी पर्टिकुलर क्लास, कम्युनिटी में उस पर्सन को शादी करने से मना कर रहे हो तो वो यहाँ पे पूरी तरह से क्या होगा, वो वॉइड होगा। इंडिया में एक कॉन्सेप्ट है कि इंडिया में अगर चाहे पार्शियली आप रेस्ट्रेन करो चाहे पूरी तरह से रेस्ट्रेन करो, ठीक है, वॉइड होगा। लेकिन वहीं अगर हम foreign concept that is English concept में देखें तो इंग्लिश कॉन्सेप्ट में अगर पार्शियली आप रिस्ट्रेन कर रहे हो तो वो वैलिड होगा, और अगर आप एब्सोल्युटली रिस्ट्रेन कर रहे हो तो वो वॉइड होगा। तो इंडिया में यहाँ पे जो है बाकी कंडीशन अलग अलग है, इसीलिए यहाँ पे दोनों तरह से वॉइड है। अगर आप एग्रीमेंट को, ट्रेड को रेस्ट्रेन करने के लिए एग्रीमेंट कर रहे हो तो वो एग्रीमेंट भी क्या होगा, वो एग्रीमेंट भी आपका वॉइड होगा। और इसके साथ यहाँ पे रेस्ट्रेंट के जो टाइप अगेन पार्शियली और एब्सोल्यूट हैं। इसके साथ अगर आप लीगल प्रोसीडिंग, ट्रेड के साथ आप लीगल प्रोसीडिंग भी लिख लीजिए। अगर आपको लीगल प्रोसीडिंग करने से रोका जा रहा है तो वो एग्रीमेंट भी वॉइड होगा। इसके बाद यहाँ पे इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.